नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएँगे bargar. तो दुकान में ना जाकर घर में ही बना लीजिए टेस्टी टेस्टी bargar. बहुत आसान है बनाना और आप मेरा वीडियो देखिए और बनाइए। बनाना तो बहुत लोगों को आता है, पर हम किस तरह बनाते हैं ये हम आपके साथ शेयर कर लिया है। तो हमने पैन पे दे दिए है थोड़ा सा बटर और बटर में हम दे दिया है दो पाव और पाव को हम इस तरह फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा बटर देके हम पाव को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए उलट पलट कर हमने पाव को फ्राई कर लिया। तो दोस्तों ये वीडियो आप पूरे देखिए और देखने के बाद सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। अब हम आलू के टिक्के बनाएँगे। जो आलू के टिक्के हम bargar के अंदर देंगे वो आलू के टिक्के के लिए हमने उबले हुए आलू ले ली है और हमने दे दी है नमक और दे देंगे रेड चिली पाउडर। तो नमक और रेड चिली पाउडर के बाद हम दे देंगे होममेड फ्राई मसाला। ये मसाला हमने घर में ही बनाई है। ये देखिए हाफ टी स्पून हम होममेड मसाला दे दी है। इसमें टेस्ट बहुत ज़्यादा आ, आ जाते हैं। और फिर दिया है हमने थोड़ा सा धनिया पत्ता और बारीक कटी हुई प्याज। अब हम इस टिक्के को थोड़ा सा टाइट बनाने के लिए हमने दे दी है दो टेबल चम्मच कॉर्नफ्लावर और दे दिए हमने थोड़ी सी हल्दी पाउडर रंग लाने के लिए। ये देखिए हमारे टिक्के रेडी है। इस तरह से हमने चार टिक्के बना ली है और टिक्के एकदम रेडी है। देखिए किस तरह से हमने टिक्के बना ली है, एकदम दुकान जैसे। अब हम उस पैन में ही थोड़ा और बटर दे रहे हैं। ये हाफ टी स्पून बटर हमने दे दी है और इस बटर में हम टिक्के को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए हमारा बटर हमने दे दी है। अब हम टिक्के को फ्राई कर लेंगे। हमने चार टिक्के बनाए हैं। हमने ये थोड़ा बड़े बनाए हैं, ये तो छोटे-छोटे होते हैं, तो हम घर पे बनाए हैं तो थोड़ा बड़ा हो गया है। तो देखिए टिक्के भी हमारी फ्राई हो चुके हैं। ऐसे उलट पलट कर हमने इसे फ्राई कर ली है।
थोड़ा टाइम लगेंगे ये टिक्के को फ्राई करने के लिए। एकदम स्लो मीडियम फ्लेम में हमने इसे फ्राई कर ली है। अब हम बनाएँगे बर्गर। ये देखिए, हमने थोड़ा सा बटर ले ली है और बटर को अच्छी तरह लगा रहे हैं। पहले हम बटर ही दे रहे हैं, आप चाहे तो मेयोनीज़ दे सकते हैं। तो अब मेयोनीज़ अवेलेबल नहीं है हमारे घर में, इसलिए हम बटर में ही काम चला रहे हैं। बटर में भी अच्छा टेस्ट आ जाएगा। अब हम इसमें दिया है दो टिक्के और दिया है टमाटर, गोल गोल कटी हुई टमाटर, गोल कटी हुई प्याज और गोल कटी हुई खीरे। और फिर हमने दे दी है काले नमक और उसके बाद दे दी है थोड़ा सा धनिया पत्ता। ये देखिए। और अब हम देंगे थोड़ा फ्राई की हुई होममेड मसाला। ये देखिए, हमने मसाले भी दे दी है। थोड़ी सी भूल हो गई है हमसे, हमने टोमेटो सॉस देना भूल गई है। तो अब देखिए, हम टोमेटो सॉस दे रहे हैं। बहुत सुंदर बनते हैं और बहुत टेस्टफुल भी बनते हैं। आप घर में एक बार ट्राई कीजिए, बहुत अच्छे लगेंगे। ऐसी हमारी आशा ही है कि आपको अच्छे लगेंगे और हम इस तरह बनाई है और हम दोस्तों के साथ शेयर कर लिया है। ये देखिए हमारा एक बर्गर रेडी, एकदम रेडी हो गई है। अब देखिए हमने दो बर्गर बनाई है, एक खुली हुई छोड़ा है आप लोगों को देखने के लिए और एक बंद हुई। तो हमारे बर्गर रेडी एंड सर्व। तो दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो please subscribe, share and like. Thank you.